भारत के दौरे पर विदेशी मेहमान क्या आए, पाकिस्तान तो पूरी तरह से चिढ़ गया। ठीक उस बच्चे की तरह जो गेम हारने लगता है तो खेल में खेल के नियम में खोट निकालने लगता है। जब पूरी खबर सुनेंगे तो हंस पड़ेंगे कि पाकिस्तान आखिर चाहता क्या है। जम्मू कश्मीर में अंतर्राष्ट्रीय पर्यवेक्षकों के दौरे को लेकर पाकिस्तान ने बयान जारी किया। बयान ऐसा कि उसे सुनते ही बोल पड़ेंगे कि यह तो एक हताश निराश देश की बात लगती है। पाकिस्तान ने यह अपील की है कि भारत कश्मीर में तटस्थ इंटरनेशनल पर्यवेक्षकों को भेजे। ये लोग कश्मीर के लोगों से बेरोक टोक बातचीत करके जमीनी आकलन करें। पाकिस्तान के विदेश कार्यालय के प्रवक्ता ने यह मांग की है। बीते दिनों यूरोप, लैटिन अमेरिका और अफ्रीकी देशों के राजनयिक 2 दिनों के दौरे पर कश्मीर आए थे। इन राजनयिकों ने अगस्त 2019 में संविधान के आर्टिकल 370 के प्रावधानों को निरस्त किए जाने के बाद से केंद्र शासित प्रदेश में जमीनी हकीकत का जायजा लिया। और इस पर प्रतिक्रिया देते हुए पाकिस्तान के विदेश मंत्रालय के कार्यालय के प्रवक्ता हाफिज चौधरी कहते हैं कि भारत को संयुक्त राष्ट्र पर्यवेक्षकों, मानवाधिकार उच्चायुक्त कार्यालय, OIC स्वतंत्र स्थायी मानवाधिकार आयोग के सदस्यों और अंतर्राष्ट्रीय मीडिया को कश्मीर में जाने और कश्मीरी लोगों से बातचीत करके जमीनी हकीकत का आकलन करने की अनुमति देनी चाहिए। यकीनन पाकिस्तान को वो लोग बर्दाश्त नहीं जो सच को सच की तरह देखते हैं। पाकिस्तान वैसे लोगों को कश्मीर में भेजना चाहता है जो सच को पाकिस्तान की तरह देखें, लेकिन यह होना संभव नहीं है। पाकिस्तान तो 370 हटने के बाद से ही बौखलाया हुआ है। वो असल मायने में उस हुर्रियत को कश्मीर की आवाज बनाना चाहता है जो दशकों तक अलगाववाद की आग से आम कश्मीरियों को जलाते रहे हैं। लेकिन मोदी सरकार के आने के बाद से ही उनका खर्चा पानी बंद हो गया है और पाकिस्तान के सारे के सारे प्लान धराशायी होते जा रहे हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान कश्मीर की शांति को पचा नहीं पा रहा। और तो और उसके भेजे आतंकियों का भी टिकट टू जहन्नुम भारतीय सेना पहले ही काट दे रही है, जिससे कश्मीर में आतंक की जड़ें भी कमजोर पड़ गई हैं। और अब ऊपर से आए ये विदेशी मेहमान जिन्होंने कश्मीरी आवाम से बात करके ये जान लिया कि कश्मीर की भलाई किसमें है, तो पाकिस्तान को मिर्ची लगनी तो लाजमी है। ब्यूरो रिपोर्ट, Bharat tak.